श्री गुरुवे नमः। नमस्कार, मैं Suraj Mishra आप लोगों का astro गुरु astro tak पर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। ये आज तक का astro tak विशेष प्रोग्राम आपके पास धर्म एवं ज्योतिष से जुड़ी विशेष जानकारियों को लेके आता है। जी हाँ, आज हम बात करेंगे आपके जन्म कुंडली में कुबेर योग की, जहां धनपति योग की, करोड़पति योग की। क्या आपके जन्म कुंडली में करोड़पति बनने का योग है? हाँ, वो करोड़पति योग पूर्व समय में करोड़पति योग नहीं, कुबेर योग कहा गया। मैं जातक शास्त्र की बात करूं या पराशर की बात करूं या सारावली की बात करूं, इन सारे पुस्तकों में कुबेर योग के बारे में बताया गया है। आज हम आपसे इन कुबेर योग की ही चर्चा करेंगे कि आप अपनी जन्म कुंडली में देख सकते हैं, ये आपकी जन्म कुंडली होती है जिसका ये जो एक लिखा, दो लिखा, तीन लिखा मैंने जो है, ये सारे घर हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, ये बारह घर बताया गया है इसमें। अब इन घरों में आप कैसे देखें कौन से ग्रह आपकी जन्म कुंडली में है जो आपकी जन्म कुंडली में कुबेर योग देते हैं। देखिए, आपके जन्म कुंडली में बृहस्पति, चंद्रमा और सूर्य मंगल से, मान लीजिए मंगल से वह उस कहां बैठा है, तो बृहस्पति, चंद्रमा और सूर्य मंगल से पांचवें भाव में, नवें भाव में या तीसरे भाव में स्थित हो तो जातक की जन्म कुंडली में कुबेर योग होता है। अब मंगल से कैसे वह स्थित है, कैसे देखें, तो मैंने पहले बताया आपको पांचवां, नवां और तीसरा। देखिए, मान लीजिए कि आपका मंगल यहां बैठा है, तो इससे पांचवां यानी पहले घर में बैठा है, तो इससे पांचवां घर जो होगा वो ये घर है, पांचवां घर। इसमें यदि बृहस्पति, सूर्य या चंद्रमा यहां स्थित हो तो जान लीजिए कि आपके जन्म कुंडली में कुबेर योग है। यदि इस जगह पर भी नवें घर में भी स्थित है तब पर भी जान लीजिए कि आपकी जन्म कुंडली में मंगल से नौवां, मंगल जहां है वहां से जो नौवां घर होगा, यदि वहां बृहस्पति, सूर्य और चंद्रमा स्थित है तो समझ लीजिए आपकी जन्म कुंडली में कुबेर योग है। तीसरा, बृहस्पति मंगल से तीसरा, यदि मंगल यहां है इससे तीसरा यदि स्थित हो तो भी आपकी जन्म कुंडली में कुबेर योग होता है। कुबेर योग एक ऐसा योग होता है जिससे व्यक्ति को कभी भी धन्य धान्य की कमी नहीं होती, अकूत धन का स्वामी बनता है यह।
यह देखा गया है जिस जातक की कुंडली में होता है वह जातक एक अति साधारण फैमिली से भी हो तो वह अपने युवा अवस्था आते आते करोड़पति हो जाता है, अरबपति हो जाता है। कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस बनते हैं जिनसे उसका व्यवसाय, बिजनेस स्वतः इतना तेज होने लगता है जिससे उसके पास धनों की समस्या नहीं रहती। अब जिस जातक की कुंडली में इस तरह के योग नहीं हो, मंगल से तीसरे, पांचवें या नवें बृहस्पति, सूर्य और चंद्रमा नहीं स्थित हो, तो क्या किया जा सकता है? आप अपने घर में क्या करें, एक कुबेर यंत्र बड़ा साधारण है, पांच कौड़ी, पांच कमल गट्टे और थोड़ी सी धनिया, धनिया जो है थोड़ा सा उसमें डालें, सिंदूर एक सिक्का ले लें और उसमें सिंदूर डालकर गांठ बांधकर और जहां महालक्ष्मी की पूजा करते हैं वह महालक्ष्मी की मतलब उनके चरण में उसको रख दें और डेली उस पर सिंदूर डालते रहें। इससे भी आपके जन्म कुंडली में यदि कुबेर योग नहीं है या उसमें कमी है तो उसकी पूर्ति हो जाती है और आपके घर धन्य धान्य में किसी प्रकार की कमी नहीं रहती है। तो हम उम्मीद करते हैं कि हमने आपको जो बताया कि आपकी जन्म कुंडली में कुबेर योग नहीं है, तब पर भी आप कैसे अपने कुबेर योग को प्राप्त कर सकते हैं। या आपकी जन्म कुंडली में कुबेर योग है तो, तो आप बहुत अच्छी बात है, तो, तो आनंद की बात है। परंतु यह ध्यान रखिएगा कि इस जन्म में यदि कुबेर योग है तो अगले जन्म में भी कुबेर योग हो, इसलिए आप अपने धन को नैतिक चीजों में खर्च कीजिएगा, लोगों के जन कल्याण के लिए खर्च कीजिएगा, तो जीव मात्र के लिए यदि खर्च कीजिएगा आनंद के लिए, तो निश्चित तौर पर आपके जन्म, इसका भोग्य आपके जन्म जन्मांतर बना रहता है। अन्यथा यदि वह उसको कुकृत में खर्च करते हैं और उसका दुरुपयोग करते हैं तो यह जन्म जन्मांतर नहीं रहता। तो हम उम्मीद करते हैं कि हमने जो आपको बताया और उपचार भी बताया कि कुबेर योग यदि है या कुबेर योग नहीं है तो हम उसको कैसे कुबेर योग के रूप में परिवर्तित कर सकते हैं, इसका मैंने भी आपको उपचार बताया। आप लोगों को हमसे जुड़े और जुड़कर इन चीजों को जाना, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, साधुवाद। नमः पार्वती पते। नमस्कार।